नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक साबित होती है। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसे फायदों के बारे में बता रहे हैं जो आपने कभी सुने भी नहीं होंगे। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको सौंफ के फायदों के बारे में बता रहे हैं। यदि आप सात दिन सौंफ खाएंगे तो उसके बाद जो आपके शरीर में बदलाव आएंगे वो किसी ने सोचे भी नहीं होंगे। जी हाँ दोस्तों, भारत में ज़्यादातर जो सौंफ होती है वो खाने के बाद इस्तेमाल की जाती है, क्योंकि इसको खाने से मुंह की बदबू दूर हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, सौंफ में iron, potassium, magnesium, zinc, selenium, magnesium जैसे मिनरल्स पाए जाते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं कि सौंफ के कितने सारे फायदे हैं। अब हम आपका वक्त ज़ाया ना करते हुए सौंफ के फायदों के बारे में विस्तार से आपको कुछ बताते हैं। सौंफ माउथ फ्रेशनर का कार्य करती है। इससे कई तरह की बदबू दूर होती है। इसमें कई तरह के सुगंधित तेल होते हैं जो मुंह की बदबू को दूर करते हैं। इसको चबाने से मुंह में लार का उत्पादन बढ़ता है, जो मुंह में छिपे हुए खाद्य पदार्थों को निकालकर हजम करने की क्रिया को बहुत ज़्यादा अच्छा करता है और यह एक शुरू करता है। एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से यह बहुत ज़्यादा भरपूर होता है। इसके अलावा यह सांस की बदबू और मसूड़ों से संक्रमित करने के लिए जीव कीटाणु को नष्ट करती है। जी हाँ दोस्तों, अब आप इसके टिप्स देख लीजिए कि ये कैसे इसको आपको खाना है। खाना खाने के बाद सांस की बदबू को दूर करने के लिए सौंफ खाया जाता है। अगर आपको मसूड़ों में संक्रमण है तो सौंफ के कुछ दिनों से पानी में डालकर उबाल लें और उसे काढ़े की तरह गार्गल कर लें। इस काढ़े से नियमित रूप से गरारा करना सांस की बदबू को दूर करता है। जी हाँ दोस्तों, बदहजमी, क्लॉटिंग से ये बहुत ज़्यादा कब्ज के बहुत ज़्यादा फायदे हैं और ये बहुत ज़्यादा आराम दिलाती है। सौंफ बदहजमी को दूर करती है। जैसे ही आप सौंफ को चबाना शुरू करते हैं, इसमें जो जरूरी तत्व होते हैं वह पाचन क्रिया में कार्य करती है और शुरू कर देती है। साथ ही इसमें जो फाइबर होता है वह मल को नरम करके कब्ज की समस्या को दूर करने में बहुत ज्यादा मदद करता है। मासिक धर्म यानी कि जो periods होते हैं उसमें भी हमें आराम दिलाता है। जी हाँ दोस्तों, सौंफ श्रेणी और गर्भाशय की जगह में रक्त के निराक को संतुलित बनाए रखने में बहुत ज्यादा मदद करती है। मासिक धर्म के दौरान दर्द से राहत दिलाती है। Journal of research in Ayurvedic के अनुसार जो महिलाएं मासिक धर्म के दौरान सौंफ का सेवन करती है उनको दर्द का नष्ट कम सहन करना पड़ता है। जी हाँ दोस्तों, चलिए अब आप इसकी टिप जान लीजिए कैसे आप इसे प्रयोग करेंगे। एक पैन में जरूरत के अनुसार पानी लें और उसमें एक बड़ा चम्मच सौंफ डालकर उसको तब तक उबालें जब तक आप पानी का रंग बदल न जाए। उसमें बाद में काढ़े को छान लें। मासिक धर्म के दौरान गुनगुने गर्म काढ़े का सेवन कर लें और इससे आपको दर्द में बहुत ज्यादा राहत मिलती है।
एनीमिया से हमारी रक्षा करती है। सौंफ में आयरन, तांबा और हिस्टिडाइन तीनों भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जिससे शरीर का लाल रक्त का उत्पादन अच्छे तरह से हो पाता है। सौंफ का सेवन करने से शरीर में आयरन की मात्रा बढ़ने लगती है, जिसका फलस्वरूप हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ जाती है। रोजाना सौंफ खाना गर्भवती महिलाओं के लिए विशेष रूप से लाभदायक होता है, क्योंकि यह एनीमिया के बुरे प्रभाव से बचाती है। वाटर रिटेंशन को कम करता है। सौंफ में मूत्रवर्धक गुण होने के कारण यह यह इडिमा होने से शरीर की रक्षा करती है। इसी गुण के कारण इसमें नियमित रूप से सेवन करने से वजन भी बहुत जल्दी कम होता है। इडिमा होने से बहुत से कारण होते हैं, इसलिए सौंफ का इस्तेमाल करने से यह पहले ही वजन को सहन करने में बहुत ज्यादा मदद करते हैं और इसी वजह से हमारा शरीर बहुत ज्यादा कम हो जाता है और हमारा वजन भी घटना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों, आपने देखा सौंफ के कितने सारे फायदे हैं। आप सब भी सौंफ का इस्तेमाल कर इन सब फायदों का आराम उठा सकते हैं। तो दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और मेरे इस वीडियो को लाइक भी जरूर करें, क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही वीडियोस बनाने में बहुत ज़्यादा प्रेरणा मिलती है।